उज्जेन पुलिस ने शास्के योजनाओं में लाब दिलाने के नाम पर धोका धड़ी करने वाले गिरोह का परदाफास करते हुए दो लोगों को गिरफतार किया है आरोपियों ने मंदसोर सांसत का पीए बनकर फरियादी से 5 लाख रुपे की धोका धड़ी की जिसके शिकायत के बाद पुलिस ने आरोपियों को धर्दबोचा अभी तक लगभग 20 लोगों से धोका धड़ी करना पाया गया है फिलाल पुलिस आरोपियों से अन्य मामलों की पुष्टाच कर रही है दरसल 23 नवंबर को उज्जेन निवासी भागी रग बाथम ने चीमन गंज थाने में शिकायत लिखवाई थी कि लगभग देड़ वर्ष से उसका परिचित रोहिश शर्मा और उसका साथी भुपेंद्र चोहान उससे 5 लाख रुपे की राशी मुख्य मंत्री सहायता कोश से 15 लाख रुपे सहायता दिलाने के नाम पर ले चुके हैं जब भागिरत बाथम को मुख्य मंत्री सहायता कोश के 15 लाख रुपे नहीं मिले तो उसने रोहिश से अपने पैसे वापस मांगे इसके बाद रोहिश ने अपने आपको मंसोर सांसत का पिये बताने वाले सुधिर गुपता नामक व्यक्ति से उसकी बात कराई इसने कहा कि आपके खाते में 7 लाख रुपे आएंगे और इसकी एक रसीद भी दी भागिरत बाथम द्वारा शास के कारिया लव में रसीद की जांच कराने पर पाया गया कि ये फर्जी रसीदे हैं इसके बाद भागिरत ने चीमन गंज थाने में धोका धडी की रिपोर्ट दर्ज कराई पुलिस अधिकारियों ने मामले को गंभीरता से लेते हुए जांच की तो पाया कि रोही शर्वा और सचिन मितल फर्यादी भागिरत के अलावा अन्य 20 लोगों से भी इस प्रकार की धोका धड़ी कर चुके हैं पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है और अन्य मामलों में भी आरोपियों से पूछ दाज की जा रही है उज्जेन से अजय निमा की रिपोर्ट दोरह एक गैंग को पड़ा गया है जो इनने लोगों के साथ में मुख्यमंद्री साहिता कोश से राशी दिलवाने के नाम पर ठगी करता था इसमें पुलिस ने दोवारोपियों तक रिफ्तार किये इनके दोरह फर्यादियों को ये लालच देखें कि साहिता कोश से राशी ये ले चुके थे पुलिस दोरह इनसे पूश्टाज की जा रही है तो ये जांकरी प्राश कोई है कि लगवर 20 से भी अधुष लोगों को इन्होंने ठगा है उनसे कुछ राशी इन्होंने ली है अलग-अलग योजनाओं में राशी दिलवाने के लिए पुलिस होई चैनल को सब्सक्राइब परें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भुलें